बच्चों, आज हम पढ़ेंगे exploitation of Indians by the British. बच्चों, एक्सप्लॉइटेशन का मतलब क्या होता है? शोषण। ओके, एक्सप्लॉइटेशन का मतलब होता है शोषण। तो देखो, once they were firmly establish in India, जब इंडिया फार्मली एस्टेब्लिश हुआ, the British started using many unfair means to achieve their aim of getting rich. बच्चों, जब इंडिया फार्मली एस्टेब्लिश हुआ तो जो ब्रिटिश थे वो बहुत सारे अनफेयर मीन्स को यूज किए, किस लिए? रिच बनने के लिए। ओके, बहुत सारे अनफेयर मीन्स को यूज किए रिच बनने के लिए। The British began exploiting the farmers. बच्चों, एक्सप्लॉइटेशन का मतलब होता है शोषण। जो फार्मर थे उनको एक्सप्लॉइटिंग करना स्टार्ट कर दिया, मतलब उनको शोषण करना स्टार्ट कर दिए। किसको? फार्मर को। ओके, तो जो ब्रिटिश थे वो रिच बनने के लिए उनका एम क्या रहा? रिच बनना। और जो जितने भी फार्मर थे उनको शोषण करना स्टार्ट कर दिए। Indian farmer had to pay heavy taxes irrespective of the yield they produce. बच्चों, जो इंडियन फार्मर थे वो बहुत ज़्यादा टैक्स पे करते थे। किसको? ब्रिटिश को। ओके, जो इंडियन फार्मर थे वो बहुत ज़्यादा टैक्स पे करते थे ब्रिटिश को। As a result they become very poor. Tax pay करते करते वो क्या हो गया, बहुत गरीब हो जाते थे। ओके, वो जैसे देखो बहुत हैवी टैक्स पे करते थे, देते थे किसको? ब्रिटिश को, इसलिए वो बहुत पुअर होते थे। Similarly the weavers were forced to sell the clothes they produce at very low price. ठीक फार्मर के जैसा बच्चों जो वेवर्स थे उनको वो क्या करते थे, उनको कमज़ोर, उनको जो ब्रिटिश थे वो मजबूर बनाते थे। किस लिए? कि उनका जो कपड़ा था वो कम रेट में बेचने के लिए उनको मजबूर बनाते थे। ओके, किसको? वेवर्स को। जैसे फार्मर को शोषण करते थे, हैवी टैक्सेस मांगते थे, ठीक वेवर्स को कम कम रेट में कपड़े बेचने के लिए मजबूर करते थे। कौन? British. The Indian cotton industry was also a victim of British greed. जो बच्चों इंडियन जो कॉटन इंडस्ट्री था वो किसके? ब्रिटिश ग्रीड का विक्टिम था। ओके।